Hello everyone, welcome back to this channel. आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं क्लास थ्री में बच्चों को इंग्लिश के ग्रामर में letter writing का कॉन्सेप्ट कैसे इंट्रोड्यूस किया जाता है, किस तरह के कॉन्सेप्ट से बच्चों को आप letter writing सिखा सकते हैं। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके वीडियो अदर पेरेंट्स के साथ शेयर जरूर करें। letter writing का जो चैप्टर होता है इंग्लिश के ग्रामर में, सबसे पहले बच्चों को क्लास थ्री में इंट्रोड्यूस किया जाता है। तो बच्चों को बहुत ही बेसिक वे में इसे सिखाया जाता है। उससे पहले बच्चों को बताया जाता है कि letter writing क्या होता है। तो जैसे देखिए, बच्चों को आपको बताना है letter writing is a creative art. Letter writing एक क्रिएटिव आर्ट है। We express our thoughts by writing letters to people. हम लेटर लिखते हैं ताकि हम अपने जो थॉट्स है वो दूसरों से शेयर कर सके। नेक्स्ट देखिए, there are two types of letter. बच्चों को बोला जाता है दो तरह के लेटर होते हैं, एक होता है फॉर्मल लेटर्स और एक होता है इनफॉर्मल लेटर्स। तो फॉर्मल लेटर्स और informal letter दो तरह के लेटर होते हैं। तो बच्चों को क्लास थ्री में सबसे पहले informal letter के बारे में समझाया जाता है क्योंकि वो इजी होता है समझने के लिए। तो informal letter में आपको क्या बताना है, informal letter कैसा लेटर होता है, किस तरह का लेटर informal letter कहलाता है। जैसे we write informal letter to our friends and relatives. हम informal letter किसको लिखते हैं, अपने फ्रेंड्स को, फैमिलीज मेंबर्स को या फिर रिलेटिव्स को हम informal letter लिखते हैं। इस तरह के लेटर्स में ना हम अपने जो एक्साइटमेंट्स होते हैं या इमोशंस हो गए या फिर कोई पर्सनल चीजें हैं वो शेयर करते हैं, तो वो informal letter की कैटेगरी में आते हैं। बच्चों को फॉर्मेट ऑफ informal letter समझाया जाता है। फॉर्मेट यानी कि informal letter को लिखने का क्या तरीका होता है उसे हम फॉर्मेट ऑफ informal letter कहते हैं। तो जब भी आप informal letter सिखाएं बच्चों को तो कुछ इस तरह से फॉर्मेट बताएं, तब बच्चों को लेटर्स लिखना सिखाएं। तो जैसे कैसे बच्चों को क्लासेस में बताया जाता है, सबसे पहले आता है informal letter लिखते समय बच्चों को ध्यान रखना है कि कुछ भी जो भी हम लिखेंगे ना वो हमेशा लेफ्ट साइड से ही शुरू करेंगे। पेपर है, पेपर का जो ये मार्जिन होता है यहीं से लेफ्ट साइड से बच्चों को कोई भी चीजें लिखनी है। अब देखिए, सबसे ऊपर बच्चों को लिखना होता है सेंडर्स एड्रेस। सेंडर्स एड्रेस यानी कि जो लेटर को सेंड कर रहा है, यानी कि अगर आप सेंड कर रहे हैं तो किसका एड्रेस होगा, आपका एड्रेस होगा। तो ऊपर आपको लिखना है सेंडर्स एड्रेस। उसमें क्या लिखना है, जैसे कि ए बी सी ट्वेल्व, यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल दिया है। तो सबसे पहले आप अपनी बिल्डिंग का नाम या फिर अपने सोसाइटी का नाम ऊपर लिखेंगे। उसके जस्ट बाद आपको अपना सिटी का नाम लिखना, आप कहाँ पे रहते हैं, जैसे कि नोएडा। लास्ट में लिखना है आपको अपना स्टेट का नाम, साथ ही पिन कोड। तो यहाँ पे ना बच्चों को सेंडर्स एड्रेस में आप बच्चों को इस तरह से लिखना सिखाएं। साथ ही बच्चों को बताएं जब आप सेंडर्स एड्रेस लिख रहे हैं ना तो आपको लाइनें छोड़नी नहीं है, साथ साथ में तीनों चीजों को साथ में लिखना है विदाउट लिविंग वन लाइन। तो ये बच्चों को सेंडर एड्रेस सबसे पहले लिखना है, जो कि लेफ्ट साइड से ही लिखना है, शुरू करना है। नेक्स्ट आता है डेट। अब डेट बच्चों को लिखना है कि किस दिन वो भेज रहे हैं लेटर को, वो डेट यहाँ लिखना है। For example twenty second June two thousand twelve, तो ये डेट हो गया। जब भी बच्चे डेट लिखते हैं तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि डेट हमें कैसे लिखना है। बच्चे ऐसे लिख देते हैं जैसे कि यहाँ पे है ना twenty second June two thousand twelve. तो इस तरह से नहीं लिखना है, ये गलत फॉर्मेट है। कैसे लिखना है हमें, इसे प्रॉपर फॉर्मेट में लिखना है, जैसे कि ट्वेंटी सेकेंड, इसे ऑर्डिनल नंबर में लिखना है, ट्वेंटी सेकेंड फिर जून फिर टू थाउजेंड ट्वेल्व, इस तरह से बच्चों को डेट लिखना है। Now date लिखने के बाद अगेन बच्चे एक लाइन छोड़ेंगे, उसके बाद लिखेंगे बच्चे यहाँ पे सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन का मतलब होता है आप जिसको भेज रहे हैं उसका नाम लिखना है। कैसे लिखेंगे, डियर सैम। अगर मान लीजिए आप अपने फ्रेंड को भेज रहे हैं तो डियर सैम ऐसे लिखना है। उसके बाद अगेन एक लाइन छोड़ना है, सैल्यूटेशन लिखने के बाद आपको एक लाइन छोड़ना है और फिर अगेन लेफ्ट साइड से ही आपको क्या लिखना है, बॉडी ऑफ लेटर या फिर मैसेज टू बी कन्वेड। ये जो यहाँ पे आप अपना मैसेज लिखते हैं ना, इसे बॉडी ऑफ लेटर कहते हैं। जहाँ पे आप अपने मैसेज लिखते हैं कि क्या आपको इस लेटर में बोलना है, वो मैसेज को आपको यहाँ पे लिखना है। तो सबसे पहले ना बच्चों को जो मैसेज स्टार्ट करेंगे ना तो ओपनिंग देना होता है कि मान लीजिए आप अपने फ्रेंड सैम को भेज रहे हैं तो उसके बारे में पूछिए कि वो कैसा है, आप उसकी हेल्थ के बारे में पूछिए। फिर नेक्स्ट आपको बिना लाइन छोड़े आपको यहाँ पे क्या लिखना है, अपना मेन मैसेज लिखना है कि आप इस लेटर को क्यों लिख रहे हैं। और लास्ट में आपको क्लोजिंग देना होता है लेटर का। तो इस तरह से आपको बॉडी ऑफ the letter लिखना है। नेक्स्ट बच्चों को जब बच्चे मैसेज लिख दें उसके बाद अगेन बच्चों को लाइन छोड़ना है, एक लाइन छोड़ के अगेन लेफ्ट साइड से बच्चों को क्या लिखना है, सब्सक्रिप्शन। सब्सक्रिप्शन यानी कि your lovingly या फिर अफेक्शनेटली या बेस्ट फ्रेंड, इस तरह से जो भी अगर आपके फ्रेंड को भेजें ना तो आप your best friend लिख सकते हैं, your best friend, और नीचे यहाँ पे सेंडर्स नेम यानी एक्स वाई जेड जो भी आपका सेंडर का नाम है, यानी कि अगर आपका आप भेज रहे हैं तो आपका नाम यहाँ पे लिखना है। तो ये जो है ना ये फॉर्मेट होता है जो बच्चों को informal letter कैसे लिखा जाता है ना, इसका कॉन्सेप्ट सबसे पहले बच्चों को आपको इस तरह से समझाना है। फिर बच्चों को कोई भी टॉपिक पे आपको informal letter लिखना सिखाया जाता है या बच्चों को आपको सिखाना है। फॉर एग्जाम्पल हम एक एग्जाम्पल देते हैं। यहाँ पे एक टॉपिक दिया है, write a letter to your friend to invite him और her to your birthday party. तो यहाँ पे बच्चों को बोला है कि आपको अपने फ्रेंड को एक लेटर लिखना है जहाँ पे उसे आपको इन्वाइट करना है अपने बर्थडे पार्टी के लिए। तो बच्चे इसे informal letter कहेंगे ना, क्योंकि ये लेटर आप अपने फ्रेंड को लिख रहे हैं, यानी कि ये informal letter हो गया। अब यहाँ पे बर्थडे पार्टी के लिए आपको इनवाइट करने के लिए ना एक लेटर लिखना है, तो हम कैसे लिखेंगे, तो देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको यहाँ पे दिया है फॉर्मेट। सबसे पहले यहाँ पे क्या आएगा, सेंडर्स एड्रेस, यानी जो भेज रहा है उसका एड्रेस। तो जैसे यहाँ लिखा है eighteen A B C street, Mumbai, Maharashtra one one eight zero zero nine. ये एग्जाम्पल के थ्रू दिया है। जहां पे सबसे पहले क्या लिखना है, आपको अपने स्ट्रीट या फिर बिल्डिंग या सोसाइटी का नाम लिखना है, सिटी का नाम लिखना है, स्टेट का नाम लिखना है और पिन कोड लिखना है। ये सेंडर का एड्रेस हो गया। नेक्स्ट एक लाइन छोड़ना है। अब क्या आएगा, डेट। जिस दिन आप उस लेटर को भेज रहे हैं ना उसका डेट लिखना है। तो डेट हम इस फॉर्मेट में लिखेंगे seventh July two thousand twenty four. Next हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन यानी आप कौन से फ्रेंड को भेज रहे हैं उसका नाम कैसे लिखेंगे, डियर माया। अब यहाँ पे बच्चों को ध्यान रखना है ना कि जब भी आप सैल्यूटेशन, डेट या फिर सेंडर का एड्रेस लिख रहे हैं तो कॉमा नहीं देना है, कुछ भी नहीं देना है, सिर्फ नाम लिखना है या डेट लिखना है या एड्रेस लिखना है। नेक्स्ट आपने सैल्यूटेशन के बाद आपको कैसे लिखना है, अब आप यहाँ पे बर्थडे के लिए इनविटेशन भेज रहे हैं तो आप कैसे लिखेंगे? सबसे पहले आपको ओपनिंग ऑफ the message लिखना है। कैसे लिखेंगे? जैसे I am fine and hope same from you. As you know my birthday is coming on tenth August. My parents have arranged a small party at our house in the evening at seven P M on that day. It's been a long time since we have seen each other and I will be really happy if you can attend my party. यहाँ पे हमने फुल स्टॉप दे दिया, हमारे मैसेज को कन्वे कर दिया। नेक्स्ट आप एक लाइन छोड़ के आप यहाँ पे क्लोजिंग लिखेंगे। क्या लिखेंगे? Waiting to meet you soon. ये क्लोजिंग हो गया मैसेज का। नेक्स्ट आपको लिखना है your loving friend, क्योंकि आप फ्रेंड को भेज रहे हैं तो आपका सब्सक्रिप्शन कैसे होगा? Your loving friend. Next line नहीं छोड़ना है, फिर आपको सेंडर का नाम लिखना है, यानी कि अपना नाम लिखना है, सीमा। तो इस तरह से ना बच्चों को आप बच्चों को informal letter की प्रैक्टिस करा सकते हैं। बच्चों को इस तरह से सबसे पहले आप उन्हें समझाएं कि फॉर्मेट क्या होता है, फिर इस तरह से बच्चों को informal letter में बर्थडे पार्टी इनविटेशन के लिए लिखने के लिए दिया जाता है और क्लासेस में सिखाया जाता है। तो आप इस तरह से बच्चों को समझा के प्रैक्टिस करा सकते हैं। So for today's videos friends, I hope कि आपके बच्चों के लिए ये letter writing का informal letter का कॉन्सेप्ट काफी अच्छे से क्लियर हो पाया होगा। आप इस तरह से बच्चों को प्रैक्टिस जरूर कराएं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो और हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो या वर्कशीट के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.